नमस्कार दोस्तों, Dear Kisan में आपका एक बार फिर स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण और फिलहाल खड़ा हूं इसरवाल ऑर्गेनिक कृषि फार्म के ऊपर। यहां पर अमरजीत भाई हमारे साथ में हैं और आपने देखा होगा कि चने की फसल हमेशा ही ज़्यादातर इलाके में यदि हम बात करें तो बिरानी क्षेत्र में की जाती है, जहां पर केवल पानी का जो साधन है वो बारिश के ऊपर डिपेंड रहता है। तो ऐसे एरिया में चने की फसल आपको ज़्यादातर देखने को मिलती है। बहुत सारे किसानों के मन में ऐसे सवाल रहते हैं, क्या सिंचाई करके, क्या हम ट्यूबवेल का पानी लगा के या फिर नहरी इलाके में भी चने की फसल ले सकते हैं। सिंचाई के साथ में ड्रिप के ऊपर इन्होंने जो है चना उगाया है। तो आप यहाँ पर सामने देख सकते हैं अमरजीत भाई के पास में यहाँ पर जो एक पौधा है चने का, इसमें हमने यहाँ पर गिनने की कोशिश करी तो आइडिया यदि हम लगाएं तो 1500 से 2000 के बीच में यहाँ पर इसके अंदर आराम से फलियाँ हैं। और इसकी शाखाओं की यदि हम बात करें तो 100 से 150 शाखाएं इसके अंदर आराम से आपको मिल जाएंगी। एक शाखा के ऊपर 15 के आसपास में फली है, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कम से कम 1500-2000 के आसपास फलियां हैं, ऐसा हमारा अनुमान है। यहाँ पर ये जो अमरजीत भाई के हाथ में आप देख सकते हैं, ये केवल चने का एक ही पौधा है और पूरे खेत के अंदर ऐसे ही पौधे हैं, इतने ही आकार के, इतने ही टहनियों के। और यदि मैं आपको थोड़ा करीब से दिखाऊं ताकि आपको विश्वास हो जाए कि ये पौधा वास्तव में एक ही है, तो इसकी जड़ें दिखाइए। सबसे पहले इसकी जड़ें दिखाइए कि एक ही जड़ है। ये आप देख सकते हैं कि ये पौधा जो है पूरे का पूरा एक ही जड़ के ऊपर है। ये इसकी टहनियाँ यहाँ से टूटी हुई हैं, ये देखिए। तो ये एक ही जड़ का एक ही पौधा है, ये आप इस प्रकार से देख सकते हैं। इसकी थोड़ी जो फलियां हैं उनका आकार और साइज़ वगैरह और दिखाइए। ये देखिए कितनी शानदार फलियां इसके ऊपर हैं। एक टहनी पर कम से कम पंद्रह फलियां तो आस, आसानी से हैं, आराम से हैं। और ऐसी ऐसी टहनियाँ इसके अंदर कम से कम भी मानकर चलो डेढ़ सौ से दो सौ के आसपास हो सकती हैं। तो कोई इसके अंदर जो है अतिशयोक्ति की बात नहीं होगी। जो है इसकी फलियों का साइज़ भी काफ़ी अच्छा है। और यदि मैं आपको इसके अंदर दाना यदि दिखाऊं तो ये आप देख सकते हैं इसके दाने का साइज़ कितना अच्छा है। एक देसी वैरायटी होते हुए भी कितना अच्छा आकार यहाँ पर, कितना अच्छा पकाव जो है दाना लिए हुए है। तो ये आप इसकी फलियाँ देख सकते हैं, काफ़ी अच्छे आकार की हैं, पूरी तरह से पकी हुई हैं। जो फलियाँ खाली रह जाती हैं तो ऐसा सिस्टम भी इसके अंदर कोई ख़ास देखने को नहीं मिला। जितनी भी फलियाँ हैं पूरी तरह से उनके अंदर दाने भरे हुए हैं। दाना भराई जो है वो भी काफ़ी अच्छी इनकी इसके अंदर जो है देखने को मिली है। और ख़ास बात इनकी यही है कि पूरी तरह से ऑर्गेनिक है, पूरी तरह से जहरमुक्त है, जैविक है। कोई भी इसके अंदर जो है रासायनिक खाद का जैसे कि यूरिया, डीएपी, पोटास का उपयोग इन्होंने नहीं किया, क्योंकि एक प्रयोग के तौर पर घर पर खाने के लिए, घर पर इस्तेमाल के लिए इन्होंने ये चना जो है तैयार किया है। तो अमरजीत भाई, दूसरे किसानों को आप क्या कहना चाहेंगे कि क्या चने की फसल सिंचाई करके हम तैयार कर सकते हैं? पानी वाली जगह पर भी चने का उत्पादन हो सकता है?
आपको कैसा क्या अनुभव हुआ। ज़्यादा जानकारी लेते हैं भाई से। सर आपका स्वागत है Dear Kisan पर।
नमस्कार भाई साहब।
जी, सबसे पहले आप ये बताइए कि आपने चने की बिजाई कैसे की और इसके अंदर पानी आपने ट्यूबवेल का दिया, नहर से उठा कर दिया है, किस प्रकार से आपने इसमें सिंचाई दी, इसके बारे में थोड़ा बताइए।
चने की बिजाई हमने ड्रिप पे की है जी, इसमें हमने ड्रिप जहाँ पानी गिरता है ड्रिप का उससे एक फुट दूर हमने बिजाई की है लाइन से लाइन की।
हम्म हम्म।
और इसमें टोटल लाइन से लाइन की दूरी रहेगी तीन फीट और बीज से बीज की दूरी है डेढ़ फीट। और इसमें हमने प्रत्येक बीज हाथ से चोबा है एक एक बीज, और इसमें एक एकड़ में तीन किलो बीज लगाया है भाई साहब।
एक एकड़ में तीन किलो बीज लगा।
हाँ जी।
तो वैरायटी की यदि हम बात करें, क्योंकि इतना बड़ा पौधा है, देखने में एक बार ये लगता है कि देसी तो हो नहीं सकता, तो ये वैरायटी कौन सी है, कहाँ से आपने इस बीज का चुनाव किया, इसके बारे में बताइए।
ये वैरायटी के बारे में कोई जानकारी नहीं है जी, हमारे घर पे था ये, हमने कहीं पाँच छः साल पहले किसी किसान भाई से लिया था दाल बनाने के लिए, उसी में से हमने बीज उठाया, पिछले साल लगा दिया और पिछले साल अच्छा उत्पादन रहा तो फिर हमने अब की बार फिर लगा दिया है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। इसको लगाते टाइम पर आपने इसके नीचे कौन कौन सी खाद डाली चने के अंदर?
कोई खाद नहीं डाली जी इसमें, सिर्फ ड्रिप से पानी दिया है, गोकृपा अमृत बैक्टीरिया दिया है, बस ये दिया जी। ये हमने जी ड्रिप से चने की दूरी तो ड्रिप से एक फुट दूर रखी है, जहाँ ड्रिप गिरती है हमारी वहाँ पे हमने एक एक बीज सरसों का लगाया है जी।
अच्छा।
इसमें हमारी सरसों से सरसों की लाइन की दूरी बारह फीट है और बीच में बारह फीट के बीच में तीन चार लाइन हमने चने की लगा रखी है।
ठीक है, चने के साथ में आपने सरसों भी लगा रखी है। सरसों का इतना ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस देखने को नहीं मिला, लेकिन चने की यदि हम बात करें तो इसमें काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको देखने को मिला। तो चने के लगाने के पीछे आपका मकसद क्या था? आपने ट्राई के तौर पर लगाया या फिर आपको कहीं से इसके बारे में जानकारी थी कि?
ये हमने दो साल पहले एक अमरूद का बाग लगाया था जी, उसमें हमने प्रत्येक पौधे के पास ऐसे हमने दो दो चार चार बीज लगा दिए थे चने के।
हम्म हम्म।
हमने ये सोच रहे थे कि चना नाइट्रोजन की पूर्ति करता है, तो हमें उस टाइम ये नहीं पता था कि इतने बड़े बड़े पौधे भी हो सकते हैं क्या।
हम्म हम्म।
तो उसमें मैंने बिजाई की चने की, तो उसमें अच्छा रिस्पॉन्स रहा।
बिल्कुल,
इसमें हमारे बड़े से बड़ा पौधा उस टाइम चौदह सौ सत्तर फली का था, जबकि अब की बार उससे भी काफ़ी बड़े बड़े पौधे हैं।
उससे भी बड़े बड़े पौधे हैं
मेरे को तो ये लग रहा है कि हमें सिंचाई ड्रिप से ही करनी चाहिए जी। ये रिजल्ट फुहारे के बजाय ड्रिप से ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि हमारा जो हल्का फुल्का जो नमकीन पानी है ज़मीन का, वो पत्तों पे गिर के इस पे नुकसान पहुंचाता है और ड्रिप से वो समस्या ख़त्म हो जाती है, सीधा जड़ में पानी जाता है, तो इससे पौधे के पत्ते ख़राब नहीं होते।
ड्रिप से चने के अंदर। हम्म हम्म। तो यदि ड्रिप की बात करें तो जो जहाँ पर पानी गिरता है वो ड्रिप इसकी जड़ से कितनी दूरी पर थी?
एक फीट दूर थी जी।
एक फीट दूर थी। तो इसके पीछे क्या कारण था ये और बताइए।
चने को पानी थोड़ा कम चाहिए, हल्की नमी चाहिए, और ड्रिप पे लगाते तो ज़्यादा पानी हो जाता है, शायद ये तैयार नहीं होता अच्छे से।
हम्म हम्म। अच्छा, तो आपने इसके अंदर कितनी सिंचाइयाँ दी ये बताइए।
इसके अंदर हमने चार बार पानी दिया था जी, बीच में एक बार बारिश भी हो गई थी, और हर पानी के साथ हम गोकृपा अमृत जो बैक्टीरिया होता है वो ज़रूर चलाते थे।
ठीक। हम्म हम्म। वो ज़रूर आपने चलाया।
हाँ जी।
तो चार पाँच सिंचाइयाँ आपने लगभग इसमें करी हैं, लेकिन आप यदि तीन सिंचाइयाँ भी चने की फसल में टाइम टू टाइम दे देते हैं तो चने की फसल तैयार हो जाएगी। आपके ट्यूबवेल का पानी कैसा है, इसके बारे में बताइए।
पानी मीठा है जी, ठीक है, पानी में कोई दिक्कत नहीं है।
बिल्कुल मीठा पानी है।
हाँ जी।
और आप जो है अपने ट्यूबवेल से सिंचाई करके भी चने की फसल हल्की से हल्की ज़मीन में और भारी से भारी ज़मीन में कर सकते हैं। यहाँ पर ये इसका प्रत्यक्ष नमूना आपके सामने है, ये मॉडल आप देख सकते हैं। अमरजीत भाई, आपने ये जानकारी दी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।